गैस PUBG Mobile Lite को अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपके पास एक नोटिस आ जाता होगा अगर आपके PUBG Mobile Lite में अगर आपके पास नोटिस नहीं आ रहा है तो यह आएगा ही आएगा क्या आता है यहाँ पे server is busy और please try again later error code आपका registered area आता है जी हाँ दोस्तों यह error लगभग PUBG Mobile Lite वाले जो भी यूज किये हैं और जो भी अपडेट कर रहे हैं तो उनमें यह आहीं रहा है अगर अभी तक आपका नहीं आएगा तो आहीं जाएगा तो आपको इस वीडियो को देखना होगा गैस जैसे ही आप इस पे OK पर क्लिक करते हो तो आपका गेम कर्ट हो जाता है और इसका आप सॉलूसन बहुत सारे YouTube पे वीडियो देख देखकर सर्च कर करके देखकर सर्च किये होगे तो आपका टाइम और एम भी दोने ही वेस्ट होगा लेकिन अभी तक इसका सॉलूसन नहीं मिला होगा जी आँ दोस्तों मैं उन लोग को भी नहीं बोल रहा हूँ कि भाई उन लोग कभी वीडियो खराब है लेकिन उन लोग का वीडियो बहुत पुराना हो गया जिसके बज़ा से अब ओ काम नहीं कर रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं जेन्मीन ट्रिक बताने वाला हूँ और लाइफ प्रूब करके गेम को ओपेन करके और मैं दिखान करूँगा और इसके बाद भी कोई डाउट होता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते तो चलिए चलते हम अपने में टॉपी की तरह बट उससे पहले अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं कियो और इस वीडियो को लाइक नहीं कियो तो जल्दी से ज आउनलोड ही करना पड़ेगा बहुत साले बोलेंगे बिदावट बीपी एन बता और मैं बता भी दूंगा लेकिन वह बीपी एन के बिना भाई खेलोगी नहीं क्योंकि इंडिया में पुरी तरीके से पपजी मूबाइल लाइट बैन है और बहुत सारे यूटूबर आपक काम ही नहीं करें तो इससे मैं दिकतवारी बात नहीं है आप को सुरा भी पेन या पन्ड़ा भी पेन जो आपको मन करें आप कर शकते हो डाwnलोड उसके बाद मैं आपको बता रहा हूं सबसे पहले तो मैं आपको बता रहा हूं बेस्ट वीपीन 1.1.1 VPN जी हैं दोस्तों तो सबसे पहले आपको कोई VPN डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे open करना है तो आपको permission देना है मेरे सारे players इसको यूज करते हैं इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको तो simply सी यहाँ पे आप देख सकते हो यह disconnected है जी हाँ दोस्तों यहाँ पे disconnected है तो अब इसको क्या करना है connected करना है अगर आप दूसरा कोई VPN यूज करते हो तो आपको Singapore या South Korea पे आपको connect करना है अगर उस पर भी अगर आपका problem आता है तो आपको again से जाना है और connect करना है क्या United States आपको connect करना है उसके बाद connect करने के बाद यहाँ पे कुछ समय तो connecting लेगा checking connection लेगा और यहाँ पे आप देख सकते हो connected यहाँ पे मेरा guys जो जो मैं आपको step बताया अगर आप उस step को अगर आप follow किये होगे तो आपको आसानी से और easy way में यहाँ पे क्या करना है समझ में आ कुछ MB का update मैंने 50-60 MB का या 25 MB मांगते हैं तो कोई दिक्ट यहीं पता smoilी यहीं पर अपका server this register याप dripping करने के लिए देना है Star работает कर कiosis को और यूंद कोई दिक्त वाली बात नहीं है और यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आप इस वीडियो को complete watch कि कियो और जो म transform पताया होग तो guys आप इस वीडियो को complete watch कियोंगे और step by step देखेंगे तो आपको समझ में आ गया होगी कैसे आप गेम को असानी से और easy में आप इसको start कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को like करना ना भूलेगा अगर आप मेरे channel पर first time visit के हैं और अभी झाल में झाल झाल